हलो बच्चों कैसे हूँ आप सब आज हम पढ़ने जा रहे हैं हिंदी हिंदी में दो अक्षरों वाली शब्द दो अक्षरों वाली शब्द वो शब्द होते हैं जो दो अक्षरों से मिलकर बनते हैं तो वो शब्द कहलाते हैं जैसे फ ल मिलकर क्या बना बच्चों? फल, क, प, मिलकर क्या बना? कप, क, प, कप, घ, र, मिलकर क्या बना? घर, तो दो अक्षरों वाले शब्द वही होते हैं, जो दो अक्षरों से मिलकर बनते हैं और वो शब्द कहलाते हैं. जैसे हम एक बार फिर से पढ़ते हैं, क, प, मिलकर क्या बना? कप, क, प, कप, ब, स, मिलकर बना? बस, न, ल, न, ल, मिलकर क्या बना बच्चो? नल, ड, र, डर, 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 र, से मिलकर बनता है डर, च, ख, ख, च, और ख, से मिलकर बनता है चक, प, थ, प और थ को मिलकर बनता है पत आईए अब हम आगे पढ़ते हैं जट जट न ल नल ह ल हल द ल दल म त मत र थ रत ब स बस फ ल फल च ख चक ख त खत फ न फन प थ पत क है कहे घ र घर क र कर म न मन धन धन च र चड़ अब हम पढ़ते हैं कुछ शब्दों को मिलकर कुछ वाक्य बनते हैं जैसे की स च सच क है कहे सच कहे द र डर म त मत डर मत जल जल भर भर जल भर ब स बस कर कर ख त खत प ध पढ़ खत पढ़ घ र घर त क तक च ल चल घर तक चल च त च चत प र पर र ख रख चत पर रख ह थ हाठ म त मत क र कर हट मत कर प थ पथ प र पर च ल चल पत पर चल न ल नल पर पर ज ल जल भर भर नल पर जल भर आ ब अब यह यह है फ ल फल च ख चक अब यह है फल चक बस बस पर पर मत मत च ढड़ चड़ बस पर मत चड़ तो आपको समझ आया बच्चो जब दो अक्षरों को मिला दिया जाता है तो वो शब्द बनता है और कुछ शब्दों से मिलकर बनता है एक वाक्य तो आप इन्हें ऐसे ही पढ़िएगा प्याओ़